Hello everyone and welcome back to my channel GEEKS IDEA. This channel is about learning and imparting knowledge. जैसे कि आपको पता है कि पॉलिटी की सीरीज़ उठाई थी हमने और हमने पढ़ा था हिस्टोरिकल बैकग्राउंड, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली, उनके बारे में हमने ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस किए थे अच्छे से, पूरे डिस्क्रिप्टिव टाइप हमने अच्छे से डिटेल में पढ़े थे। उसके बाद हमने Fundamental Rights उठाए थे और उसके बारे में हमने कुछ फैक्ट्स और फीचर्स पढ़े थे। अब हम Fundamental Rights को एक एक करने, एक एक स्टार्ट करने से पहले, क्योंकि हम Fundamental Rights को एक एक करके अच्छे से समझेंगे, वो स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले हम देखेंगे Fundamental Rights कौन-कौन से हैं, किस किस से रिलेटेड है। एक ओवरऑल व्यू, एक ओवरऑल आइडिया हम अपने दिमाग में बिठाएँगे, उसके बाद उनको याद करना आसान हो जाएगा। जब कोई चीज़ आपके दिमाग में होगी, याद होगी, तो आप जल्दी रिकॉल कर पाते हो, आपको जल्दी समझ में आता है, हाँ वो राइट <clears throat> वो आर्टिकल वहाँ पे है, वो आर्टिकल इससे रिलेटेड है, ये मसला है उससे रिलेटेड। तो आज का वीडियो इसी से रिलेटेड है। हम एक ओवरऑल व्यू माइंड में डालेंगे कि Fundamental Rights किससे रिलेटेड है। मैं लॉजिकली थोड़ा बहुत समझाने की कोशिश करूँगा, एक ट्रिक ही मान लीजिए, इसको कैसे याद करेंगे। अगर आपको कुछ डिफरेंट लगे इसमें से अपने हिसाब से करना चाहोगे तो कुछ भी फ़ायदा उठा सकते हो, तो यू आर welcome. तो आइए स्टार्ट करते हैं। <clears throat> हम सब इंसान हैं, तो इंसान कहीं ना कहीं तो रहते हैं। हम सब इंसान किसी न किसी स्टेट में तो रहते हैं, ये आप सबको पता है। स्टेट से मुराद यहाँ पे कंट्री है। तो जब हम कंट्री में रह रहे हैं तो आर्टिकल 12 यही बोल रहा है कि कौन सी, कौन कौन सी ऑर्गेनाइजेशन है, कौन कौन सी चीज़ स्टेट में आ जाती है, वो है आर्टिकल 12। यानी कि किस किस चीज़ को हम स्टेट में इंक्लूड कर सकते हैं, वो है किससे रिलेटेड, आर्टिकल 12 से रिलेटेड। समझ आ गया? ठीक, इससे आगे चलते हैं। जब हमने स्टेट बनाई, स्टेट में हम फिर लॉज बनाते हैं। स्टेट को तो चलाना है, स्टेट खुद से तो नहीं चलेगी ना। स्टेट में हम लॉज बनाते हैं। स्टेट में कुछ लॉज होते हैं वो अच्छे होते हैं, कुछ लॉज ऐसे होते हैं जिन पे प्रोटेस्ट हो जाता है और फिर उनको रिपील किया जाता है। यानी कि स्टेट में इनकंसिस्टेंट लॉ भी आते हैं और अच्छे लॉ भी आते हैं। जो इनकंसिस्टेंट लॉ है वो हमें बताए गए, जो लॉज Fundamental Rights के साथ इनकंसिस्टेंट है वो है आर्टिकल 13, वो है आर्टिकल 13। होप आपको सीक्वेंस समझ में आ रही है। जो अच्छे लॉज है, जो अच्छे लॉज है वो क्या करती है, प्रमोट इक्वालिटी। जो अच्छे लॉज होते हैं वो क्या करती है कंट्री में प्रमोट इक्वालिटी। लॉज तो इसीलिए लाते हैं ना ताकि ये हर किसी इंसान को एक ही नज़रिया से देखे, हर किसी इंसान को एक ही चश्मा से देखा जाएगा। वो कौन सा चश्मा है? वो है कानून का चश्मा, अच्छे कानून का चश्मा।
जब कोई कानून अच्छा होता है उसकी वजह से क्या होता है, उसकी वजह से हर किसी के साथ इक्वल अपॉर्चुनिटी दी जाती है, हर किसी को इक्वल अपॉर्चुनिटी दी जाती है, हर किसी किसी के साथ डिस्क्रिमिनेशन नहीं की जाती है, किसी के साथ छूत छात की बीमारी या छूत छात का जो दिमागी बीमारी है ये ख़त्म की जाती है। तो एक अच्छा समाज कैसे बनेगा? इक्वालिटी जब लाई जाएगी। इक्वालिटी किससे लाई जाती है? अच्छे लॉज की वजह से, जो कि आर्टिकल 14 है, जो कि आर्टिकल 14 है। इक्वालिटी से रिलेटेड कौन सा आर्टिकल है? आर्टिकल 14। तो उसकी वजह से क्या आएगा? अनटचेबिलिटी ख़त्म हो जाएगी। ये एक बीमारी है, समाजी बीमारी, दिमागी बीमारी, किसी के साथ भेदभाव नहीं किया जाएगा। आप सबको पता है किसी को कभी फेवर किया जाता है, किसी को नहीं किया जाता है। तो ये सब ख़त्म करने के लिए नो डिस्क्रिमिनेशन सोसाइटी में होनी चाहिए, उसके लिए लाया गया आर्टिकल 15। अनटचेबिलिटी ख़त्म करने के लिए आर्टिकल 17। हर किसी को अपॉर्चुनिटी दी जाएगी। हर कोई जब जॉब में अप्लाई करेगा, जब पोस्ट के लिए अप्लाई करेगा, ये कि नहीं कि किसी का रिश्तेदार है तो इसी को लगा दो, नहीं, हर किसी को इक्वल अपॉर्चुनिटी दी जाएगी। हर कोई एग्ज़ाम में शामिल हो जाएगा, वो अपनी कैपेबिलिटी के हिसाब से सिलेक्ट किया जाएगा। इसको बोलते हैं इक्वल अपॉर्चुनिटी इन जॉब्स या इन एम्प्लॉयमेंट। तो ये है आर्टिकल 16। जब ये सब हो जाएगा तो किसी को राजा वाजा नहीं कहा जाएगा, कोई राजा वाजा नहीं होगा, कोई राजा बेटा नहीं होगा, हर कोई इंसान एक जैसा होगा। यानी कि टाइटल जो पहले दिए जाते थे, चौधरी साहब, वो साहब, ये साहब, वो ख़त्म हो जाएगा। जिसको अब टाइटल दिया जाएगा वो दिया जाएगा अपने मेरिट पे, जैसे कि आर्मी में दिया जाता है, जैसे कि फोर्स, जैसे कि फोर्सेस और आर्मी में दिया जाता है, उनको मेडल्स दिए जाते हैं, उनको वो चौधरी साहब वौधरी साहब नहीं बुलाए जाते, उनको अपने मेरिट पे, उनको अपनी बहादुरी पे दिए जाते हैं। वो है टाइटल्स। टाइटल्स किससे रिलेटेड है? आर्टिकल 18 से रिलेटेड। होप आपको ये अच्छे से समझ आ रहा है, आपको एक सीक्वेंस नज़र दिख रही है। पहले स्टेट है, स्टेट में इनकंसिस्टेंट लॉ होते हैं, अच्छे लॉ होते हैं। जो अच्छे लॉ होते हैं वो इक्वालिटी प्रमोट करते हैं। इक्वालिटी आने से क्या हो जाता है? अनटचेबिलिटी ख़त्म हो जाती है, नो डिस्क्रिमिनेशन हो जाती है, इक्वल अपॉर्चुनिटी आ जाती है। जब ये सब हो जाता है तो चौधरी साहब वौधरी साहब ख़त्म हो जाते हैं। हर किसी को जब दिया जाता है टाइटल, जैसे कि आर्मी आर्मी है, फोर्सेज है, उनको अपने मेरिट की बुनियाद पे मेडल्स दिए जाते हैं, ना कि कोई चौधरी साहब रह जाता है, ना कि कोई सर रह जाता है। ये सब ख़त्म हो गया, ये सब हो गया। जब इतना सब कुछ समाज में हो गया, यानी कि अच्छा समाज आ गया, अच्छा समाज आ गया। जब अच्छा समाज आ गया तो क्या हो गया अच्छे समाज से? तो हर किसी को फ्रीडम मिल गई, हर किसी को फ्रीडम मिल गई। जब हर किसी को फ्रीडम मिल गई तो हर कोई अच्छे से ज़िंदगी जिएगा, हर कोई जो चाहेगा बोल सकता है, हर कोई जहाँ चाहेगा जा सकता है, हर कोई जो काम करना चाहेगा कर सकता है, लेकिन अपनी लिमिट में रह के। ये नहीं कि अपनी लिमिट तोड़ देगा फिर वो कानून की हद को पार कर देता है, वो नहीं करना है। अपनी लिमिट में रह के वो अपनी फ्रीडम इंजॉय कर सकता है।
तो क्या हो जाता है? इसका मतलब स्टेट किसी को भी उठा के नहीं सकती, किसी को नहीं उठा सकती कि जिसकी चाहे ये मर्ज़ी हो गई, कभी किसी को उठा लिया तो मन में आया किसी को उठाना है, मन में आया नहीं कभी किसी को उठाना। कन्विक्शन, किसी को आप ऐसे ही नहीं उठा सकते, किसी को आप ऐसे ही नहीं उठा सकते। अगर किसी को उठाओ, अगर किसी को ऑफेंस के लिए सज़ा भी देनी होगी वो अकॉर्डिंग टू लॉ होगी, वो है कन्विक्शन से रिलेटेड। कौन सा आर्टिकल? ट्वेंटी, आर्टिकल ट्वेंटी। क्योंकि सोसाइटी में जब आपने फ्रीडम दे दी तो लाइफ एंड पर्सनल लिबर्टी होनी चाहिए, लाइफ एंड पर्सनल लिबर्टी होनी चाहिए। जब आपको अच्छी ज़िंदगी होनी चाहिए, खाली खाना पीना नहीं है, तो एक खाने पीने के साथ एक अच्छी ज़िंदगी होनी चाहिए, एक अच्छी डेवलपमेंट होनी चाहिए इंसान की। उसके लिए क्या दी जाती है? उसके लिए दी जाती है एलिमेंट्री एजुकेशन। एलिमेंट्री एजुकेशन किससे रिलेटेड है? आर्टिकल ट्वेंटी से, आर्टिकल ट्वेंटी से। तो क्या हो गया, जब अच्छी सोसाइटी बन गई, फ्रीडम आ गई, फ्रीडम में कहाँ से आ गई? फ्रीडम आ गई आर्टिकल नाइनटीन से। जब फ्रीडम आ गई तो आप कन्विक्शन, आर्बिट्रेरी कन्विक्शन नहीं कर सकते, आप आर्बिट्रेरी अरेस्ट नहीं कर सकते, जिसको चाहो मर्ज़ी, आपकी मर्ज़ी आ गई, कभी किसी को उठाना, स्टेट के बारे में किसी ने कुछ ऐसे ही बोल दिया तो आपने उसको उठा लिया, नहीं, ऐसा आप नहीं कर सकते, स्टेट ऐसा नहीं कर सकती। आर्टिकल ट्वेंटी कन्विक्शन से रिलेटेड। तो लाइफ एंड पर्सनल लिबर्टी, एक इंसान को अच्छी ज़िंदगी देनी है, वो किससे रिलेटेड है? आर्टिकल ट्वेंटी से रिलेटेड। अच्छी ज़िंदगी कैसे आएगी? अच्छी ज़िंदगी का मतलब है आप एलिमेंट्री एजुकेशन दोगे, आप एक इंसान को एक एलिमेंट्री बेसिक एजुकेशन दोगे। Article twenty one A. Elementary education क्यों देते हैं? एलिमेंट्री एजुकेशन का मतलब होता है जो ये छोटे छोटे बच्चे होते हैं बेचारे, जिनको आप फैक्ट्री में लगाते हो काम करने के लिए, वो ख़त्म हो जाएगा। जो चाइल्ड फैक्ट्री में काम करते हैं उस पर बैन लगी जाए, आर्टिकल ट्वेंटी फोर। और क्या हो जाता है, बेचारों को फोर्स्ड लेबर करनी पड़ती है, ज़बरदस्ती मजदूरी करवाई जाती है, उनकी ट्रैफिकिंग होती है, बहुत सारे हीनस क्राइम्स हो जाते हैं, बच्चों को उठा लिए जाते हैं, छोटी छोटी बच्चियाँ होती हैं उनको प्रॉस्टिट्यूशन में लगाया जाता है। ये सब ख़त्म करना है। ये सब क्यों ख़त्म हो जाएगा? जब स्टेट एलिमेंट्री एजुकेशन की प्रोविजंस बनाएगी, हर किसी को बेसिक एजुकेशन मिलेगी, तो ये सब क्राइम्स बहुत बहुत ज़्यादा ख़त्म हो जाएँगे। रेड का मतलब जो मैंने रेड में रखे हैं स्क्वायर या सर्कल में, उसका मतलब है हीनस क्राइम्स या क्राइम्स, बुरे काम। अब क्या सोसाइटी में सिर्फ अच्छे लोग होते हैं? नहीं, कभी-कभी ख़राब लोग भी होते हैं जो ऑफेंसेस करते हैं, जो ऑफेंसेस करते हैं। अब किसी ने ऑफेंस किया, उसको क्या हो जाएगा? उसको अरेस्ट किया जाएगा, उसको अरेस्ट किया जाएगा, डिटेंशन में डाला जाता है। लेकिन क्या उसको ऐसे ही डिटेंशन में डालना है? मैंने अंदर, मैंने बाहर इसको रखा है रेड सर्कल, यानी कि गलत काम के लिए तो अरेस्ट होना ही है, ये तो ठीक बात है। लेकिन स्टेट का क्या फ़र्ज़ बनता है? स्टेट का फ़र्ज़ ये बनता है कि जिसने ऑफेंस किया है उसको इन्फॉर्म किया जाए, आपको क्यों अरेस्ट किया जाता है, जब अरेस्ट किया जाएगा उसके बाद उसको एक लीगल एडवाइज़र दिया जाएगा, यानी कि एक लॉयर प्रोवाइड किया जाए ताकि वो अपना साइड रखे। कोर्ट में दो साइड होते हैं, अगर किसी ने ऑफेंस किया उसके अगेंस्ट स्टेट का लॉयर होता है और जो ऑफेंस जिसने किया होता है वो भी अपना साइड रखना चाहता है, उसके लिए लॉयर प्रोवाइड करना है कि हाँ ये भी बोले क्या हो गया, क्या मसला था, वो अपना साइड रखे और फिर मजिस्ट्रेट फिर एक कोर्ट में उसको शामिल किया जाए, फिर वहाँ पे लाया जाए। ये सारे हक बनते हैं स्टेट को उसको देने के लिए अरेस्ट। ये है आर्टिकल 22, ये है आर्टिकल 22। अब ये सब हो गया, अच्छे कानून बनाए गए। ये स्टेट का काम है अच्छे कानून लाना, ट्रैफिक फोर्स लेबर ख़त्म करना, चाइल्ड को बंद करना, एलिमेंट्री एजुकेशन देना, लाइफ एंड पर्सनल लिबर्टी देना, कन्विक्शन से रिलेटेड अरेस्ट एंड डिटेंशन में अच्छे तरीके से काम लाना, फ्रीडम ऑफ स्पीच देना। ये किसका काम है? ये स्टेट का काम है। लेकिन स्टेट में कुछ ऐसे इंसान भी होते हैं जो मजहबी लोग होते हैं, जो मज़हब को बहुत ज़्यादा फॉलो करते हैं, तो वो अपनी प्रीचिंग करते हैं, वो अच्छा बोलता है हमारे रिलीजन में ये अच्छा काम है, ये देखो हर कोई रिलीजन अच्छी बात बोलता है, हमारा रिलीजन ये बात बोलता है, ये काम करने को बोलता है, अच्छे लोगों की मद, हर किसी की मदद करो, ज़रूरतमंदों की मदद करो, ये हर कोई रिलीजन सिखाता है। उसी का नाम है article twenty five, article twenty five religion, religious freedom. हर किसी को बोला गया आप अच्छे रिलीजन से, हर कोई रिलीजन अच्छा है, आप अपने रिलीजन की, आपको अपनी रिलीजन की फ्रीडम दी जाती है, आप अपने रिलीजन को प्रोपगेट कर सकते हो, प्रोफेस कर सकते हो, वो है आर्टिकल 25। फिर बोला गया रिलीजन जब आपने स्टार्ट किया, जब आप किसी मज़हब से रिलेटेड हो, फिर आपको अपने रिलीजस को, रिलीजियस अफेयर्स को मैनेज भी करना पड़ता है। यानी कि कभी चैरिटेबल इंस्टीट्यूशन आपको खोलने पड़ते हैं, कभी अपने रिलीजस को प्रोपगेट करने के लिए आपको कभी प्रॉपर्टी भी एक्वायर करनी पड़ती है, वो भी आपको बोला गया है आप कर सकते हो, आपको अपने रिलीजियस अफेयर्स करने की आज़ादी है, आप अपने रिलीजन को अच्छे से अफेयर कर सकते हो, मैनेज कर सकते हो, वो है आर्टिकल 26। फिर है स्टेट से रिलेटेड, यानी कि क्या स्टेट में, खासकर हमारे इंडिया में, क्या किसी एक रिलीजन को प्रमोट किया जाएगा? यहाँ पे तो बहुत सारे रिलीजन हैं। नहीं, क्योंकि वो भेदभाव होगा। यहाँ पे हमने पढ़ा नो डिस्क्रिमिनेशन होगी। स्टेट किसी एक रिलीजन को प्रमोट नहीं कर सकता, स्टेट किसी एक रिलीजन के लिए टैक्सेस नहीं दे सकता। जो स्टेट ने टैक्सेस जमा किए हैं वो किसी एक रिलीजन की प्रमोट के लिए नहीं करेगा। एक रिलीजन को प्रमोट नहीं करना है। हर कोई रिलीजन अपने हिसाब से अपने प्रोपेगेशन करेगा, प्रोफेस करेगा, लिमिट में रह के, अपने कानून में रह के वो सब कुछ करेगा, लेकिन स्टेट एक रिलीजन को प्रमोट नहीं करेगा। जो वो टैक्स जमा करता है वो एक स्टेट के लिए वो यू, एक रिलीजन के लिए वो यूज़ नहीं करेगा, एक रिलीजन के लिए यूज़ नहीं करेगा, क्योंकि वो भेदभाव होगा। तो यह है इससे रिलेटेड। इसके बाद बहुत सारे इंस्टीट्यूशंस होते हैं स्टेट में, कंट्री में बहुत सारे स्कूल्स होते हैं, बहुत सारे इदारे होते हैं जो स्टेट ओन्ड होते हैं, जिनमें स्टेट पैसा लगाता है, जिनमें स्टेट का खर्चा होता है। क्या वो किसी ख़ास रिलीजन के लिए होने चाहिए? नहीं होने चाहिए, क्योंकि ख़ास रिलीजन के लिए जब होगा तो वो भेदभाव होगा। तो इसका मतलब जो स्टेट ओन्ड इंस्टीट्यूशंस होंगे, जिन इंस्टीट्यूशन में स्टेट का खर्चा होगा, वो किसी खास रिलीजन की प्रीचिंग्स के लिए नहीं होगा। कोई भी रिलीजन वहाँ पे अपनी प्रोपगेशन नहीं कर सकता, अगर करेगा तो वो हो जाएगा भेदभाव। इसलिए कोई भी रिलीजन स्टेट ओन्ड इंस्टीट्यूशन में अपनी प्रोपगेशन नहीं कर सकता। प्रोपगेशन से रिलेटेड मतलब है वहाँ पे अपनी इंस्ट्रक्शंस नहीं दे सकता कि ये करो वो करो। अगर किसी को करना है वो अपने तरीके से करता है तो वो करने दो। लेकिन अगर कोई इंस्टीट्यूशन ऐसा है जिसको स्टेट ने रिकॉग्नाइज़ किया है या जिससे स्टेट, जिसको स्टेट से कुछ एड मिलता है, वहाँ पे अगर खुद से कोई जाना चाहे वो अलग बात है। इंसान अगर वॉलंटरीली कहीं पे जाना चाहता है, उसकी मर्ज़ी है, अपनी मर्ज़ी है, हर किसी को फ्रीडम है, वो जा सकता है। लेकिन स्टेट पर्टिकुलरली किसी खास रिलीजन को प्रमोट नहीं कर सकता। ये है रिलेटेड आर्टिकल 27 और आर्टिकल 28 से। इसके बाद ये सब जब हो गया, सारे लॉज आ गए, अच्छे अच्छे लॉज आ गए। जब अच्छे अच्छे लॉज आ गए, अपॉर्चुनिटी सबको मिल रही है, किसी के साथ भेदभाव नहीं है, अनटचेबिलिटी ख़त्म हो गई, ट्रैफिक एंड फोर्स्ड लेबर ख़त्म हो गया, चाइल्ड लेबर ख़त्म हो गया, लाइफ एंड पर्सनल लिबर्टी मिल गई, एलिमेंट्री एजुकेशन मिल गया। अगर किसी के साथ कोई आर्बिट्रेरी अरेस्ट नहीं होता है, किसी को ऐसे ही नहीं उठाया जाता है पुलिस के द्वारा या आर्मी के द्वारा, किसी को जब अरेस्ट किया जाता है उसको अपने राइट्स दिए जाते हैं, उसको लॉयर प्रोवाइड किया जाता है। रिलीजन आ जाता है, रिलीजन अच्छी अच्छी बातें सिखाता है, लेकिन एक रिलीजन को स्टेट प्रमोट नहीं करती, हर किसी को अपनी आज़ादी है, अपने तरीके से प्रोपेगेट प्रोफेस कर सकता है। जब ये सब हो गया तो एक कंट्री में क्या आ जाता है, एक कंट्री में एक आइडेंटिटी आ जाती है, एक लैंग्वेज आ जाती है, एक कल्चरल आइडेंटिटी आ जाती है। तो स्टेट में क्या आ गई, एक अपनी कल्चरल आइडेंटिटी, लैंग्वेज, स्क्रिप्ट आ जाता है इन सब चीज़ों से, क्योंकि हर किसी कंट्री की अपनी खास कल्चर, अपनी खास लैंग्वेज, स्क्रिप्ट बन जाती है। ये सब जब हो जाता है और हम इस कंट्रीज़ में कुछ माइनॉरिटीज़ भी होती है जो थोड़े से दूर दराज इलाकों में, जिन तक जो बहुत ही ज़्यादा जो मेन स्ट्रीम होती है उनसे थोड़े दूर होते हैं, माइनॉरिटी जिनको हम बोलते हैं, उनके लिए इंस्टीट्यूशंस खोले जाते हैं ताकि उनको भी मेन स्ट्रीम में शामिल किया जाए। ये सब बन जाती है फिर एक अच्छी कंट्री। और ये हो गया आर्टिकल 29 और आर्टिकल 30।
इस सबको बचाने के लिए, ये सब बचाना है हमें, इस सब के साथ कोई छेड़छाड़ न की जाए, इस सब के साथ कोई छेड़छाड़ न की जाए, और अगर कोई करेगा भी तो उसको सज़ा मिल जाए, उसके लिए है कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज़। हम सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं, हम कोर्ट में जाके रिट्स कर सकते हैं। ये सब बचाने के लिए क्या है? कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज़। कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडी जो कि आर्टिकल 32 है। आप बोलोगे आर्टिकल 31 कहाँ गया? वो रिपील किया गया था, वो प्रॉपर्टी से रिलेटेड था। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा और आपको बहुत फ़ायदा मिला होगा कि कैसे याद करना है। आप अब आइडिया आप लोगों ने लिया होगा, चाहे आप यही फॉलो करो जो मैंने बोला, जिस तरीके से मैंने बोला, या आप इससे कुछ डिडक्ट करके याद करना चाहो तो बहुत अच्छी बात है। मुझे पूरी उम्मीद है कि इस लेक्चर से आपको बहुत फ़ायदा मिला होगा। तो please like, share and subscribe. Thank you very much.